आप सोचेंगे कि दिलीप कुमार कौन, अनिल सिंह के बारे में तो हमने आपको दिखा दिया। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जब Ranchi के हेहल में अनिल सिंह अंचलाधिकारी हुआ करते थे और यह कहानी अभी भी चल रही है। इस कहानी के डॉट्स, इस कहानी के डॉट्स ज्वाइन होते हैं, जुड़ते हैं, सिर्फ अंचलाधिकारी से नहीं बल्कि हर उस अधिकारी से जो भू राजस्व और भूमि सुधार विभाग से जुड़ा हुआ है। आपको अभी अंदाजा नहीं लग रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूं, क्योंकि उस अंदाजे को समझने के लिए आपको हम जो बातचीत अभी सुनाने वाले हैं उसको सुनना पड़ेगा। असल में Jharkhand जैसे राज्य की पूंजी क्या है? जल, जंगल और जमीन। इसी नारे के साथ तो Jharkhand बना था। कहा गया था कि जल की रक्षा होगी, जंगल की रक्षा होगी और सबसे बड़ी बात की जमीन की भी रक्षा होगी। लेकिन जमीन तो बस लूट का कारण बनी हुई है और सबसे बड़ी बात, जमीन लूट के साझीदार वही बन रहे हैं जिन पर जमीन बचाने का जिम्मा है। आज देखिए, हमने जब मुहिम छेड़ी है तो लोग हम तक पहुंच रहे हैं। ऐसे ही एक शख्स जिसकी आवाज किसी ने नहीं सुनी, उसने हर दरवाजे पर फरियाद की है। हेहल अंचल के तहत रहने वाला ये शख्स है। बजरा Ranchi में एक जगह है जहां पर रहता है वो। राजेश कुमार साहू उस शख्स का नाम है और जब हमने उससे बात की तो क्या कुछ उसने कहा है, सुनिए आप। मुहिम छेड़ी है और उस मुहिम में हमने आपका साथ मांगा और हमने आपका साथ मांगा तो समाज से ऐसे लोग सामने आ रहे हैं जिनका साथ किसी ने नहीं दिया और News11 Bharat उनकी आवाज बन रहा है। ऐसा ही एक शख्स फिलहाल हमारे साथ बैठा है जिनका नाम राजेश कुमार साहू है और Ranchi राजधानी के रहने वाले हैं। ये पिछले पांच सात साल से ये परेशान है। अंचल कार्यालय के चक्कर लगा के लगा के लगा के और परेशान हो चुके हैं। थक हार करके जब इनकी किन्हीं ने नहीं सुनी तब ये News11 Bharat के पास पहुंचे और आज ये क्या कहना चाहते हैं News11 Bharat के कैमरे के माध्यम से सबसे पहले हम आपको सुनाएंगे कि कैसे एक आम आदमी खुद की जमीन के लिए और अंचल कार्यालय के चक्कर लगाता रहता है। राजेश जी, सबसे पहले आप दर्शकों को समझाइए कि आपके साथ हुआ क्या है। आपकी जमीन है हेहल के तहत, हेहल अंचल के तहत आती है, क्या हुआ है?
जी जी, सबसे पहले तो मैं आपका चैनल को जो है सो धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप, आपका चैनल जो है जिस तरह से मुहिम छेड़ के रखी है, जनता जनार्दन को आपका चैनल के माध्यम से भ्रष्टाचार का जो है उजागर किया जा रहा है।
हम्म।
और इस संबंध में जो है सरकारी तंत्र पर जो भी ऑफिसर बैठे हैं, सरकारी विभाग के ऑफिसर को आपके माध्यम से जानकारी मिल रही है और जनता जनार्दन को कम से कम इंसाफ मिलने की गुंजाइश हो पा रही है।
आपका, आपकी परेशानी है बता दीजिए।
जी, मेरी परेशानी यही है कि आ, 2015 में मेरी पुश्तैनी अचल संपत्ति जो कि बजरा में है, हेहल अंचल के अंतर्गत आती है।
हम्म हम्म।
तो इस संबंध में एक फर्जी सेल डीड बनाई गई थी, जो कि मेरी जो पुश्तैनी अचल संपत्ति है, कुल रकबा 10 एकड़ अट्ठासी डिसमिल है, जो कि सर्वे खतियान में मेरे दादाजी के नाम से बकास्त मालिक दर्ज है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
और जब रजिस्टर सेल डीड बनाई गई तो हम लोगों को माननीय तत्कालीन सीओ महोदय के द्वारा यह बतलाया गया कि आप लोगों की जो ज़मीन है इस इसको किसी ने खरीद लिया है।
हम्म। हम्म।
तो हम लोगों को पता चला तो हम लोगों ने इसका कड़ा विरोध किया, परंतु किसी ने कहीं पर भी हम लोगों की बात को नहीं सुना और सबने अनदेखी की।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब फर्जी डीड के बारे में हम लोगों को पता चला था तो उस समय सबसे पहले हम लोग सीओ साहब को भी ही शिकायत किए थे।
उस समय उस समय हेहल के सीईओ अनिल सिंह थे जो फ़िलहाल देवघर में। हम्म।
जी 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 सीओ साहब को ही शिकायत किए थे कि अगर बिक्री किया गया होता तो मेरे पिताजी यानी मेरे जो दादाजी के बेटे हैं उनको तो पता चलता।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे परिवार में 26 भाई हैं और बहन भी हैं, तो किसी न किसी को तो पता चलता कि भाई आपकी पुश्तैनी अचल संपत्ति को बिक्री कर दिया गया है आपके दादाजी के द्वारा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब अचानक जो है आ, तकरीबन 100 साल के पश्चात जो है हमें पता चलता है कि मेरी ज़मीन की बिक्री मेरे दादाजी के द्वारा कर दी गई है।
हम्म। अच्छा, तो इस इस सिलसिले में जब आप सीईओ से मिले तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने मतलब आप, आपने कहा होगा ना कि भाई ये तो हमारी खतियानी ज़मीन है, आप कैसे इसको जो है बेचने की बात कह रहे हैं और सारी चीजें, तो रिप्लाई क्या मिला सीईओ की तरफ से, जवाब क्या मिला?
सीओ साहब के द्वारा यही रिप्लाई मिला कि भाई अब तो आपकी ज़मीन जो है विवादित हो गई है, सो इस संबंध में अब जो कोर्ट का निर्णय होगा सो वही आप लोगों को मानना होगा।
हम्म। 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 अच्छा, मौजूदा सीईओ के पास भी आप गए थे इस, इस समस्या को लेकर के, उनकी तरफ से क्या मिला?
इस समय मौजूदा सीओ साहब के पास भी हम हमने आवेदन दिया था, लेकिन उन्होंने उन्होंने भी टाल मटोल की जो नीति है, रवैया है, आज आए आइए कल आइए, फिर कभी जा रहे हैं तो उपलब्ध कार्यालय में नहीं।
हम्म। हम्म। गुलाबी पत्ती आपने दिखाई नहीं होगी। बहरहाल, क्या आपसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कभी भी किसी तरीके से पैसे की मांग या किसी तरीके की घूस कुछ भी? इनडायरेक्टली डायरेक्टली
बहुत बहुत से लोग तो प्रपोजल लेकर के कह ही रहे हैं कि भाई आपका जी जी आपका काम हो जाएगा और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है।
जो कहते थे कि वो सीईओ के एजेंट हैं, है ना? हम्म। हम्म।
तो मैंने उस संबंध में पैसा यही दस लाख रुपया के लमसम में डिमांड किया गया था कि भाई आपको जी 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 जी
कितना पैसा मांगा था? अच्छा, ये दलालों की तरफ से डिमांड होता था कि सीओ साहब से हम काम करवा देंगे ऐसा। अच्छा, और जहां तक मैं देख सकता हूं यहाँ पर कि आपने एफआईआर भी दर्ज करवाई है, ये खतियान वगैरह सब कुछ आप लेकर के आए हैं और सारा कुछ है।
जी जी सारा चीज़ लेकर के आए हैं।
तो मतलब थाने में आपने एफआईआर करवाई तो उसके बाद क्या किसी ने जांच वांच की, कुछ हुआ आपसे कभी पूछताछ?
थान थाना में हमने 2000 हम लोगों ने 2015 में ही एफआईआर किया था, लेकिन थाना के तरफ से किसी भी तरह का इस संबंध में संज्ञान नहीं लिया गया।
हम्म हम्म
और दोबारा जो है हम लोगों ने जब थाने स्तर पर किसी भी तरह का कार्रवाई नहीं हुआ तो सरकारी तंत्र पर बैठे हुए जितने भी आईपीएस अधिकारी हैं उन लोगों के पास अपनी शिकायत को लेकर के हम लोगों ने गया।
हम्म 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 भू राजस्व सोन साहब के पास गए थे आप?
जी, माननीय कोको के के सोन साहब के पास भी अपनी जो व्यथा है उनको हम लोगों ने बतलाई थी।
सोन साहब के पास भी गए थे? हम्म हम्म
उनके द्वारा भी यही कहा गया कि भाई ठीक है, यह तो जांच का विषय है, जांच करने के पश्चात ही कुछ आप लोगों का जो शिकायत है उसका उन्मूलन हो पाएगा।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद जो है सो हम लोग अमर कुमार बावरी जो मंत्री महोदय थे बीजेपी के कार्यकाल में, उनके पास भी गए थे कि भाई जिस तरह से करप्शन हो रहा है, आप लोग मंत्री महोदय हैं तो इसको रोकने के लिए आप लोग के पास मतलब किस तरह का संविधान के अंतर्गत जो है मतलब क्या हो पा कर पा रहे हैं, क्या कर रहे हैं जनता जनार्दन के लिए।
मंत्री थे। हम्म उनके पास भी गए थे। हम्म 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 पर कुछ हुआ नहीं।
अभी तक तो सर किसी भी तरह का तसल्ली हुआ नहीं है, कुछ हुआ नहीं है, कोई एक्शन नहीं है सरकार और सरकार की तरफ से।
हम्म तो भू राजस्व और भूमि सुधार, माफ कीजिए, भूमि बिगाड़ विभाग, भूमि सुधार कहना तो शायद गड़बड़ होगा, भूमि बिगाड़ विभाग। और ईमानदार सचिव साहब, ये एक आम आदमी है। आम आदमी ऐसे हैं कि भाई इनकी ना कोई पहुंच है ना कोई जानकारी है। आप इनकी जमीन अगर इंसाफ नहीं दिला सकते तो कम से कम इन्हें परेशान भी ना किया जाए। दलालों का कब्जा किस कदर है, अंचल कार्यालयों में हमने आपको सुना दिया। दस लाख रुपए दीजिए, पांच लाख रुपए दीजिए, पंद्रह लाख रुपए दीजिए, आपका काम हो जाएगा। आप अंदाजा लगाइए, ये वही आदमी है जो एक दिन अचानक सो के उठता है और सीओ कार्यालय से इनके पास मैसेज आता है कि भाई आपकी जमीन तो बेच दी गई है। अरे कैसे बेच दी गई है? दादाजी ने बेच दी है। दादाजी तो दादाजी रहे नहीं तो दादाजी से तो पूछा नहीं जा सकता, पर दादाजी अपने बच्चे को तो बताएंगे। तो बहुत सारे ऐसे सवाल आते हैं और ये सिर्फ एक शख्स है, ऐसे कई शख्स अमूमन घूमते फिरते इधर उधर मिल जाएंगे।
जी जी, एक सबसे जो बहुमूल्य चीज़ है हमारी संपत्ति के संबंध में, यह मैं आपके माध्यम से लोगों को बतलाना चाहता हूँ कि जिस समय का रजिस्टर सेल डीड बनाया गया था उस समय मेरे दादाजी इस धरती दुनिया पर नहीं थे, यानी कि उनका देहांत हो चुका था।
जी। हम्म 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 हम्म
तो जब रजिस्टर सेल डीड बनाया गया तो किसके हस्ताक्षर से बनाया गया, यह तो स्पष्ट है कि भाई पूरी तरह से क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब रजिस्टर सेल डीड बनाया गया था उस समय के जो तत्कालीन रजिस्ट्रार साहब थे माननीय राहुल चौबे जी, राहुल चौबे जी के कार्यकाल में ही यह सब चीज़ जो है हुआ है जी।
हम्म। हम्म, हम्म। हुआ है। हम्म, हम्म।
और इस संबंध में हम लोगों ने राहुल चौबे जी को जाकर के निवेदन दिया था कि भाई अगर किसी भी तरह का रजिस्टर सेल डीड हमारी संपत्ति का किया गया है तो आप हमको, हम लोगों को उसकी छाया प्रति जो है उपलब्ध करा दें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनको आवेदन देने के पश्चात उनके तरफ से यही रिप्लाई आया कि भाई जो आवेदन आप समर्पित कर रहे हैं छाया प्रति के लिए, उसका रिकॉर्ड रूम में जो है सो छेड़छाड़ किया गया है और आपको उसके छाया प्रति को देने में हम असमर्थ हैं।
हम्म। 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 तो कुल मिला कुल कुल मिला करके बात ऐसी है कि सबको पता है कि खेल नहीं बल्कि खेला हुआ है और खेला मिलजुल कर हुआ है, मिल बांट करके हुआ है। लेकिन ऐसे लोगों को अब सावधान इसलिए रहना है क्योंकि किसी ने नहीं सुनी, पर News11 Bharat की मुहिम जरूर सुनेगा और अब सबका हिसाब करेगा, क्योंकि कर्मा जो होता है वो रिश्वत नहीं लेता। ये एक मामला है, ऐसे कई मामले हम आपके सामने लाते रहेंगे। और ईमानदार भू राजस्व सचिव साहब, आपकी ईमानदारी का डंका बजता है, आपकी ईमानदारी का डंका इस आम आदमी के चेहरे पर भी दिखना चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि इसे आप इंसाफ दिलाएंगे, वरना हम तो इंसाफ दिलाएंगे ही, कोई सुने ना सुने, मुख्यमंत्री आपको तो सुनना ही पड़ेगा। मैं News11 Bharat के लिए अभिषेक भारती, Ranchi. तो एक आम आदमी, एक आम आदमी की फरियाद। अब जाहिर सी बात है, भू राजस्व सचिव साहब आप ईमानदार हैं, हम मानते हैं, आपकी ईमानदारी का डंका तब बजेगा जब ऐसे लोगों को इंसाफ मिलेगा। Ranchi डीसी साहब, आपसे निवेदन है कि देखिए एक आदमी फरियाद कर रहा है, इस आदमी को इंसाफ नहीं मिल रहा है। पांच लाख रुपए, दस लाख रुपए दलाल, दलालों के माध्यम से अधिकारी इनसे घूस मांगते हैं। आपके सामने ये आदमी फरियाद लगा रहा है, कह रहा है कि भाई डायरेक्ट तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली हेहल सीओ साहब इनसे घूस मांगते हैं। अब आप देख लीजिए कि आपको क्या करना है, क्योंकि मैं एक बहुत छोटा आदमी हूं, मैं आपको नहीं बता सकता कि आपको क्या करना है। आप अपने स्वविवेक से फैसला लीजिए कि क्या इस आदमी को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। इंसाफ जरूरी है, इंसाफ इस आम आदमी का हक है। ये इसी जल जंगल और जमीन का लड़का है जो इंसाफ के लिए फरियाद लगा रहा है। अब आप तय कीजिए कि इसके साथ क्या होना चाहिए। इसने सच बोला है, इस सच्चाई के लिए इसे सजा देनी चाहिए या फिर इसी सच्चाई के लिए इसे इंसाफ से नवाजा जाना चाहिए। फैसला आपको करना है डीसी साहब, फैसला आपको करना है। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो भ्रष्टाचार की एक और कहानी आपको दिखाएंगे। एक छोटा सा ब्रेक।